इन्वर्टर AC तो खरीदना ही नहीं चाहिए, खराब हो जाए तो रिपेयर करने में बहुत दिक्कत होती है, ऐसा आपके AC रिपेयर करने वाले ने आपको कहा होगा, है ना? और आप 30 से 50,000 रुपीस का AC खरीदने जा रहे हैं किस बेसिस पे? 5 Star रेटिंग देख के या फिर आईसी रेटिंग को पढ़ के या फिर ऑनलाइन रिव्यूज को पढ़ के, जो कि 90% फेक होते हैं और इसलिए लिखे जाते हैं कि आपके डिसीजन को इन्फ्लुएंस कर सकें। डोंट वरी, इसका सोल्यूशन मेरे पास है। हेलो दोस्तों, welcome to my channel vmone। मेरा नाम है विनीत और आज अगर आपने ये Video अगले 20 मिनट तक बिना स्किप करे देख लिया तो आई गारंटी यू कि आप अपने लिए Best AC चुन पाएंगे और आप बन जाएंगे एक AC चुनने के एक्सपर्ट, क्योंकि इस Video के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं Best ACs in India 2021। दोस्तों, इस Video को मैंने आज 23 फरवरी 2021 को शूट किया है और आज की डेट तक 2021 के जितने भी AC मॉडल्स लॉन्च हुए हैं इंडिया में, उन सभी को मैंने इंक्लूड इस Video में किया है। सभी AC मॉडल्स बेस्ट नहीं हैं, लेकिन जो बेस्ट हैं वो आपको इस Video के अंदर मिलेंगे और उनकी डिटेल्स, स्पेसिफिकेशंस और रीजंस भी आपको Video में आगे देखने को मिलेंगी। इस Video में मैंने सिर्फ 1.5 टन को कवर किया है, लेकिन अगर आप 1 टन और 2 टन AC के अंदर इंटरेस्टेड हैं तो इस Video को देखने के बाद आप डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई मेरी AC की रिकमेंडेड लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको मेरी रिकमेंडेड बेस्ट 1 टन और 2 टन ACs भी मिलेंगे। और हाँ दोस्तों, आपको ACs को बताने से पहले मैं कुछ बहुत Important Points बताना चाहता हूं ACs के बारे में, जो आपके लिए जानने बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन उससे भी ज़रूरी एक और बात है, अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो मैं आपको बता दूं कि ये चैनल सिर्फ आपके भरोसे चलता है, क्योंकि इस चैनल पे मैं किसी टाइप का स्पॉन्सर्ड कंटेंट नहीं चलाता और ना ही आपको इस चैनल पे किसी भी ब्रांड की एड मिलेगी। अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो लाइक करिए इस Video को और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से कुछ भी परचेज करेंगे तो इस चैनल को बहुत हेल्प होगी बिना आपके प्राइस को चेंज करे हुए। सबसे पहले बात करते हैं साइज ऑफ द AC के बारे में, क्योंकि इसमें सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है। 130 स्क्वायर फीट्स के रूम के लिए आपको सिर्फ 1 टन का AC चाहिए। Please do not fall for marketing gimmicks. 130 से लेके 200 स्क्वायर फीट्स के रूम के लिए आपको 1.5 टन का AC चाहिए और 200 स्क्वायर फीट से लेके 300 स्क्वायर फीट्स के रूम के लिए आपको 2 टन का AC चाहिए। ऑफ कोर्स ये फिगर्स चेंज होंगी अगर आपके रूम के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है या फिर आपका बिल्कुल टॉप फ्लोर पे रूम है जहां पे ऑल साइड्स, अ, से आपके रूम पे सनलाइट पड़ती है, then these figures will change. कौन सा AC खरीदें, ये सबसे बड़ी कंफ्यूजन है। एक इन्वर्टर AC आपके बिजली के बिल को आधा कभी भी नहीं करेगा। प्लीज मार्केटिंग गिमिक्स में मत फंसें। 30% तक की सेविंग आपको हो सकती है, दैट्स अ फैक्ट।
इन्वर्टर AC तब खरीदें जब आप 6 घंटे या उससे ज्यादा AC को यूज करते हैं एक सील्ड रूम में। अगर आपका रूम सील्ड नहीं है या फिर आप लॉबी में AC लगाना चाहते हैं, please do not buy inverter AC, वो आपके लिए सूटेबल नहीं है। एक और बात, अगर आप साल में 3 से 4 महीने AC यूज करते हैं, इससे ज्यादा नहीं, बाय अ 3 Star AC। अगर आप साल में 5 या 6 महीने से ज्यादा AC यूज करते हैं, जैसे 7 या 8 मंथ्स इन पीक समर्स, अगर आप नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, बाय अ 5 Star AC। इन दोनों ही केसेस में आपको इलेक्ट्रिसिटी की भी सेविंग होगी और आपकी कॉस्ट की भी सेविंग होगी। कोई भी AC लेते समय उसके इंडोर यूनिट के नॉइज लेवल्स को चेक करें। दो नॉइज लेवल्स होते हैं, एक मैक्सिमम एक मिनिमम। उसका मिनिमम नॉइज लेवल 40 डेसिबल के ऊपर नहीं होना चाहिए, यानी लोएस्ट नॉइज लेवल 40 डेसिबल से अगर ऊपर है तो वो AC आपके लिए सही नहीं है। Indian season energy efficiency ratio यानी ISEER, ये जितनी अच्छी AC की होती है हम उतना ही अच्छा AC को समझते हैं और उसे घर ले आते हैं, बिना ये सोचे कि उसके अंदर टर्म्स एंड कंडीशंस और हिडन चीजें क्या हैं। हर IC rating के नीचे एक पावर कंजम्पशन भी लिखी होती है उस AC की। वो पावर कंजम्पशन हम असलियत मान लेते हैं उस AC के बारे में, यानी फॉर एग्जांपल अगर 1000 यूनिट्स लिखे हैं तो हम समझते हैं कि ये AC एक साल में 1000 यूनिट्स ही कंज्यूम करेगा। एक यूनिट का प्राइस मान लेते हैं 8 रुपीस यानी 8000 रुपए। लेकिन कभी ऐसा हुआ है? कभी भी नहीं। एक AC चाहे वो कितना भी अच्छा हो, कितनी ही ज्यादा आईसी रेटिंग के साथ आता हो, वो 2 या 3000 रुपए का बिजली का बिल देता है इन पीक समर्स। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये यूनिट कंजम्पशन दी जाती है टेस्ट कंडीशंस में, यानी AC को 50%, 25% कैपेसिटी पे भी चला के ये टेस्ट रेटिंग्स दी जाती हैं और आपको बताया जाता है कि ये मिनिमम 1000 यूनिट्स कंज्यूम करेगा। मैं आपको आज के इस Video के अंदर असली पावर कंजम्पशन बताऊंगा हर AC की, जो मैं आपको रेकमेंड करने जा रहा हूं। उस बेसिस पे आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि आपको अपने लिए कौन सा AC लेना चाहिए और आपका बिजली का बिल कितना आएगा। मैं 100% कंजम्पशन और 100% एफिशिएंसी पे पावर कंजम्पशन को कैलकुलेट करूंगा। आप थोड़ा बहुत कम या ज्यादा उसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हर AC के अंदर आपको इंस्टॉलेशन चार्जेस तो देने ही पड़ेंगे, किसी के 500, किसी के 1000, किसी के 1500, लेकिन उसके अलावा आपको 3 टू 4000 रुपीस और खर्च करने पड़ेंगे जो कि कॉपर पाइप्स और दूसरे और मटेरियल्स के लिए यूज होंगे। वो कॉस्ट को जरूर कैलकुलेट करें AC की कॉस्ट में। और हाँ, हर AC के साथ, चाहे वो इन्वर्टर AC ही क्यों ना हो, आपको एक स्टेबलाइजर लगाना ही पड़ेगा। इन्वर्टर AC के अंदर जितना मर्जी ब्रांड क्लेम करे कि ये इन्वर्टर फ्री ऑपरेशन देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता और उसके लिए आपको एक अलग से इन्वर्टर AC का स्टेबलाइजर लगाना पड़ेगा, जिसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और Video शुरू करने से पहले एक बात आपको और बता दूं that do not pay attention to the fancy names and fancy technologies. ये सिर्फ अच्छे नाम हैं, दिखते अच्छे हैं, इनके अच्छे काम प्रोज एंड कॉन्स में मैं आपको बताऊंगा। तो Best ac 2021 की मेरी लिस्ट में नंबर 5 पे आता है IFB का dual inverter 5 star rated AC, जो कि आता है 5200 वॉट की कूलिंग कैपेसिटी के साथ। इसे जनरली कहा जाता है 1.5 टन AC, लेकिन एक्चुअली में ये है 1.48 टन AC. इस AC के अंदर आपको डुअल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मिलेगी, जिसे IFB कहता है ट्विन इन्वर्टर HD compressor. ये है सारे IFB के 1.5 टन डुअल इन्वर्टर AC के फीचर्स, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा सिर्फ दो फीचर्स के बारे में जो इंपॉर्टेंट हैं। इस AC के अंदर आपको 7 स्टेज एयर ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, जो आपको बेसिकली 7 टाइप के अलग-अलग एयर फिल्टर्स देता है एक ही फिल्टर में, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है 0.3 माइक्रॉन का एयर फिल्टर। ये AC आपके लिए एक AC और एक एयर प्यूरिफायर दोनों तरीके से काम करेगा। और इसका दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर है फायर प्रूफ ECB। इसकी ECB के अंदर एक छोटा सा एयर वेंट दिया गया है, जिससे ये हमेशा एयर कूल्ड रहती है और उसमें स्पार्किंग या आग लगने का खतरा बिल्कुल ना के बराबर हो जाता है। इस AC की IC rating है 4.7 और IFB का मानना है कि ये AC 853 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा हर साल। तो आइए इनके क्लेम को जरा टेस्ट करके देखते हैं। इस AC के कंप्रेसर में मोटर है 1500 वॉट की। अगर हम इस AC को 6 घंटे रोज 6 महीने के लिए लगातार चलाएंगे तो ये AC कंज्यूम करेगा 1620 यूनिट्स ऑफ पावर 100% कैपेसिटी पे रन करने पे। और अगर हम 8 घंटे चलाएंगे 8 महीने तक तो ये AC कंज्यूम करेगा 2880 यूनिट्स इलेक्ट्रिसिटी। IFB के इस AC के ऊपर आपको लोएस्ट नॉइस लेवल्स मिलेंगे 38 डेसिबल्स के, और आप इस AC को खरीद पाएंगे 43,000 रुपीस का विद फ्री इंस्टॉलेशन, और एक्सटर्नल यूनिट के लिए आपको स्टैंड भी फ्री मिलेगा। इस AC के साथ आपको 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलती है, 5 इयर्स की वारंटी मिलती है PCB और एक्सटर्नल यूनिट पे, और 10 इयर्स की कंप्रेसर पे। इस AC के साथ आपको 900 रुपीज एक्स्ट्रा पे करने पे 4 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव सुपर वारंटी भी साथ में मिलेगी IFB की तरफ से, और साथ में आपको 3 सर्विसेज भी फ्री मिलेंगी IFB की तरफ से। एंड ये तो हुई इस पैकेज की बात, लेकिन अब हम जानते हैं कि 2020 और 2021 मॉडल्स के अंदर आखिर IFB ने ऐसा क्या चेंज किया है। एक्चुअली सिर्फ एक ही चेंज है, कंप्रेसर के अंदर जो मोटर लगी है उसकी वॉटेज को डिक्रीज करा गया है, जिससे पावर कंजम्पशन थोड़ी सी कम हुई है, and that is a good thing. ये AC 2020 के AC के मुकाबले थोड़ा सा ज्यादा पावर एफिशिएंट है।
Best AC 2021 की मेरी लिस्ट में नंबर फोर पे आता है LG का डुअल इन्वर्टर AC, जो कि आता है फाइव Star रेटिंग के साथ और इसके अंदर आपको कूलिंग कैपेसिटी मिलती है 5100 वाट्स की। इस AC को कहा जाता है 1.5 टन AC, लेकिन एक्चुअली में ये है 1.45 टन AC. LG के AC के सारे ये इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं मैं उनके बारे में आपको बताता हूं। ये एक five in one convertible cooling AC है। इसको आप 0.75 टन से लेके 1.8 टन की कैपेसिटी पे रन कर सकते हैं। And that is a fantastic thing because अगर आपका रूम छोटा है और आपने ये AC लिया है तो भी आप इस AC को कम एफिशिएंसी पे रन करके अपनी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को कंट्रोल में रख सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट इसमें फीचर ये है कि इसमें आपको 100% कॉपर कॉइल्स जो मिलते हैं वो ओशन ब्लैक प्रोटेक्शन के साथ आते हैं। It is nothing but a black paint on copper. ये ब्लैक पेंट कंडेंसर पे सॉल्ट या सेडिमेंट यानी गंदगी को इकट्ठा नहीं होने देता, जिससे कंडेंसर की लाइफ इंक्रीज होती है। और हाँ, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन जो LG क्लेम करता है उस पर ज्यादा ध्यान ना दें। इस AC की तरह हर इन्वर्टर AC में आपको एक स्टेबलाइजर लगाने की जरूरत पड़ती है और उसके स्टेबलाइजर्स भी अलग होते हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। इस AC की आईसी रेटिंग है 4.73 और LG क्लेम करता है कि ये AC कंज्यूम करता है 818 units of electricity per year. लेकिन चलिए हम चेक करते हैं कि ये कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। उसी फॉर्मूला से चेक करते हुए हम ये देखते हैं कि 1465 वॉट की मोटर लगी है LG AC के कंप्रेसर में, जो कि कंज्यूम करती है 1582 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी अगर हम इसे 6 घंटे हर रोज 6 महीने तक चलाएंगे तो, और 2812 यूनिट्स अगर हम इसे 8 घंटे रोज 8 महीने तक चलाएंगे तो। LG के इस AC के लोएस्ट नॉइज लेवल्स हैं 31 डेसिबल्स और आप इस AC को खरीद पाएंगे 42,000 रुपीस का। इस AC को अगर आप खरीदेंगे तो आपको 1000 रुपीस पे करने पड़ेंगे इंस्टॉलेशन के लिए और इस पे आपको वारंटी मिलती है 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव और 5 इयर्स की पीसीबी पे LG की तरफ से, और हाँ 10 इयर्स की वारंटी मिलती है आपको कंप्रेसर पे LG की तरफ से। अब बात करते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में, और मैं आपको ये भी बताता हूं कि 2020 और 2021 के मॉडल के बीच में क्या डिफरेंस है आखिर। एक्चुअली में there is no significant change from 2020 to 2021 model. Pros and cons की अगर हम बात करें तो ये AC एक बहुत ही शानदार ऑप्शन है जो लोग कोस्टल एरियाज के आसपास रहते हैं उनके लिए। इस AC के ऊपर जो ब्लैक फिन टेक्नोलॉजी का या फिर ब्लैक पेंट का यूज किया गया है कंडेंसर कॉइल्स के ऊपर, वो वाकई सॉल्ट और सेडिमेंट को इकट्ठा होने से बचाएगा। That is why it is a wonderful AC. Cons में अगर हम बात करें तो LG AC की installation is slightly poor in some pin codes. आप अपने एरिया में LG AC की इंस्टॉलेशन सर्विस और सर्विस नेटवर्क को पहले चेक करें, उसके बाद इसे परचेज करें। और मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि 2021 मॉडल ही खरीदिए। लिंक मैंने दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
Best AC in India 2021 की मेरी लिस्ट में नंबर थ्री पे आता है हाईसेंस का डुअल इन्वर्टर AC, जो कि 1.5 टन कैपेसिटी के साथ आता है और इसमें आपको फाइव Star रेटिंग मिलती है। इस AC की कूलिंग कैपेसिटी है 5200 वाट्स और जनरली इसे कहा जाता है 1.5 टन, लेकिन एक्चुअली में यह है 1.48 टन AC. Hisense AC की ये सभी फीचर्स आपके सामने हैं, लेकिन इसमें दो इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो हैं हेल्थ फिल्टर्स, जो कि बहुत सारे फिल्टर्स को मिला के आपको एयर कंडीशनिंग और एयर प्यूरिफायर दोनों का काम देंगे इस AC में। और दूसरा है I feel technology, जो कि ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट करेगी कि आपके रूम का टेम्परेचर क्या है और उस हिसाब से AC के टेम्परेचर को अप या डाउन करके आपके AC की इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को कंट्रोल में रखेगी। And that is a fantastic feature. बाकी सब एसीज की तरह ये भी स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन प्रॉमिस करता है, लेकिन बाकी सभी एसीज की तरह मैं आपको फिर इसमें बोलूंगा कि स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन कोई भी AC आपको नहीं दे सकता। आपको एक अच्छा इन्वर्टर AC का स्टेबलाइजर लेना ही पड़ेगा। ये AC आता है 4.65 की आईसी रेटिंग के साथ और हाईसेंस क्लेम करता है कि ये AC 865 यूनिट्स कंज्यूम करेगा एक साल में। चलिए हम देखते हैं कितनी कंजम्पशन होगी। इस AC की 1330 वॉट की मोटर 1436 यूनिट्स कंज्यूम करेगी अगर आप इसे 6 घंटे रोज 6 महीने तक चलाएंगे तो, और 2553 यूनिट्स कंज्यूम करेगी अगर आप इसे 8 घंटे रोज 8 महीने तक चलाएंगे तो। हाईसेंस के इस AC के लोएस्ट नॉइस लेवल्स हैं 34 डेसिबल्स और आप इस AC को खरीद पाएंगे 34,000 रुपीस का इस समय, प्लस आपको देने पड़ेंगे 1600 रुपीस एज इंस्टॉलेशन चार्जेस। इस AC के ऊपर आपको वन ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलती है और फाइव इयर्स की वारंटी मिलती है ऑन कंप्रेसर। अब बात करते हैं थोड़े से प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। हाईसेंस का ये AC एक बहुत ही शानदार सेल्फ क्लीन टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जो कि अपने आप AC के फिल्टर्स को क्लीन करती रहेगी and that's a fantastic feature. ये एक स्मार्ट AC है, ये भी एक अच्छा प्रो है इस AC का, लेकिन एक छोटा सा कॉन है जो मुझे लगा, वो ये है कि हाईसेंस की service is not good as good as other brands, लेकिन पहले से बहुत इंप्रूव हुई है और अगर आपकी सिटी के अंदर हाईसेंस की सर्विस अच्छी है तो आप इस AC को कंसिडर कर सकते हैं। मैंने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो Best ac 2021 की मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आता है नोकिया, सॉरी पैनासोनिक। एक्चुअली में दोनों AC, क्योंकि ये दोनों AC एक ही हैं। नोकिया AC का मैन्युफैक्चरर भी पैनासोनिक ही है और पैनासोनिक के 2021 के AC को अगर आप कंपेयर करेंगे नोकिया 2021 रेंज के साथ तो ये एग्जैक्टली सेम एसीज हैं। ये दोनों AC 5 Star रेटिंग के साथ आते हैं और इसके अंदर आपको कूलिंग कैपेसिटी मिलती है 5150 वाट की। ये कहे जाते हैं 1.5 टन AC, लेकिन एक्चुअली में ये है 1.46 टन एसीज।
मैं आपको दोनों एसीज के फीचर्स नहीं बताऊंगा क्योंकि दोनों बिल्कुल सेम ही हैं, सिर्फ नाम बदल बदल के दिए गए हैं फीचर्स में। तो आप ये देखिए पैनासोनिक AC के फीचर्स। जो इंपॉर्टेंट इनमें फीचर्स है वो ये है कि इसमें आपको शील्ड ब्लू टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी, जिसे नोकिया AC में नाम दिया गया है ब्लू फिन टेक्नोलॉजी। इसमें कंडेंसर कॉइल के ऊपर एक स्पेशल ब्लू केमिकल की कोटिंग करी जाती है, जिससे ये कंडेंसर सॉल्ट और सेडिमेंट को अपने ऊपर इकट्ठा नहीं होने देता और कंडेंसर की ओवरऑल लाइफ बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाती है। इस AC के अंदर आपको जेट स्ट्रीम एयर फ्लो देखने को मिलेगा, जो कि अप टू 45 फीट तक आपको एयर फ्लो देगा एंड that is fantastic. एक फर्क जो दोनों एसीज में है वो ये है कि पैनासोनिक का AC एलेक्सा को और गूगल असिस्टेंट दोनों को सपोर्ट करता है, जबकि नोकिया AC सिर्फ गूगल असिस्टेंट को सपोर्ट करेगा और दोनों में ही आपको ऐप देखने को मिलेगी। दोनों ही एसीज के अंदर आपको 4.7 की आईसी रेटिंग देखने को मिलेगी और दोनों ही AC क्लेम करते हैं 848 यूनिट्स की इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन पर ईयर। पर हम देखेंगे कि ये कंजम्पशन आखिर होगी कितनी। दोनों एसीज में 1355 वॉट की मोटर लगी है, जो कि कंज्यूम करेगी 1464 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी 6 आवर्स और 6 मंथ्स तक लगातार चलाने के बाद, और 2600 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी 8 आवर्स और 8 मंथ्स लगातार चलाने के बाद। दोनों ही एसीज क्योंकि बिल्कुल सेम है, इनके लोएस्ट नॉइज लेवल्स हैं 38 डेसिबल्स। दोनों ही AC के कॉस्ट अलग है। नोकिया AC आपको कॉस्ट करता है 39,000 रुपीस का, प्लस आपको देने पड़ेंगे 1600 रुपीस फॉर इंस्टॉलेशन चार्जेस, और पैनासोनिक AC आपको कॉस्ट करेगा 44,000 रुपीस का, प्लस फ्री इंस्टॉलेशन अगर आप इसे 28 फरवरी से पहले पहले खरीदते हैं तो। अब बात करते हैं वारंटी की, क्योंकि इसमें बहुत मेजर चेंज करा गया है नोकिया और पैनासोनिक के बीच में। नोकिया AC के अंदर आपको 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देखने को मिलेगी, प्लस 5 इयर्स की वारंटी ऑन कंप्रेसर, जबकि पैनासोनिक AC के अंदर आपको 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देखने को मिलेगी AC पे। इसके अलावा आपको 5 इयर्स की वारंटी देखने को मिलेगी एक्सटीरियर यूनिट और पीसीबी पे, और 10 इयर्स की वारंटी देखने को मिलेगी कंप्रेसर पे। ये एक बहुत मेजर फर्क है। आपके लिए जो भी चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप वो वाला AC चुने, लेकिन प्रोज एंड कॉन्स सुनने के बाद। पैनासोनिक AC, क्योंकि ये नोकिया AC भी सेम है, is one of the most successful models of 2020। ये एक बहुत ही शानदार AC मॉडल है। 2020 और 2021 के अंदर सिर्फ एक चेंज करा गया है, इसमें आपको सेल्फ क्लीन टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। ये AC अपने फिल्टर को ऑटोमेटिकली खुद ही क्लीन करेगा and that is a fantastic feature. ये आपको आजकल के सभी एसीज के अंदर देखने को मिलेगी, स्पेशली 2021 में। इसलिए मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी कि इन दोनों में से आप कोई भी AC लें, अपने हिसाब से सोच समझ के लें, लेकिन ये AC बहुत ही शानदार है। दोनों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, आप ज़रूर चेक करिए।
So best AC in India 2021 according to me is Samsung inverter AC, जो आता है 5 Star रेटिंग के साथ और इसके अंदर आपको 5000 वॉट की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी। इस AC को कहा जाता है 1.5 टन AC, लेकिन एक्चुअली में ये है 1.42 टन AC. ये है सैमसंग AC के सभी फीचर्स, लेकिन मैं आपको जो दो फीचर्स हाईलाइट करके बताना चाहता हूं वो है इसकी ऑटो क्लीन टेक्नोलॉजी। ये एक इतनी शानदार टेक्नोलॉजी है जो AC के बंद होने के बाद काम करना शुरू करती है। इस टेक्नोलॉजी में इंडोर यूनिट का फैन AC बंद होने के बाद अपने आप चल के फिल्टर्स को ऑटो क्लीन कर देगा। ये टेक्नोलॉजी आपको किसी भी AC के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। और दूसरी चीज है इस AC के अंदर मौजूद ट्रिपल प्रोटेक्टर प्लस टेक्नोलॉजी, जो कि वोल्टेज के ऊपर नीचे होने पे AC के इलेक्ट्रिकल्स और पीसीबी को नुकसान नहीं पहुंचाएगी और उसे बचा के रखेगी। सैमसंग के इस AC की 5.2 आईसी रेटिंग है, लेकिन सैमसंग ने यह डिक्लेयर नहीं करा कि ये AC कितने इलेक्ट्रिसिटी यूनिट्स कंज्यूम करेगा एक साल में, क्योंकि इस AC के अंदर आपको 1240 वाट्स की मोटर मिलेगी। तो अगर आप इसे रोज 6 घंटे 6 महीने तक चलाएंगे तो आप खर्च करेंगे 1340 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। और अगर आप रोज 8 घंटे 8 महीने के लिए चलाएंगे तो आप खर्च करेंगे 2380 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। सैमसंग के इस AC के अंदर आपको लोएस्ट नॉइज लेवल्स मिलेंगे 24 डेसिबल्स के ओनली। ये एक बहुत ही शानदार फिगर है क्योंकि किसी भी AC के अंदर आपको 24 डेसिबल्स के नॉइज लेवल्स नहीं मिलते, यानी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं absolutely peaceful and silent operation from this AC। इसके अलावा आप इसे खरीद पाएंगे 41,000 रुपीस का इस समय, प्लस आपको देने पड़ेंगे 1500 रुपीस एज इंस्टॉलेशन चार्जेस। वारंटी की बात करें तो सैमसंग आपको देता है 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और 5 इयर्स की warranty on condenser. That means कि सैमसंग इज 100% श्योर कि ये कंडेंसर बहुत लंबे टाइम तक लास्ट करने वाला है। इस AC के ऊपर आपको 10 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पे भी मिलेगी। अब बात करते हैं थोड़े से प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। इसकी जो 5 इन 1 कन्वर्टेबल कूलिंग का ऑप्शन है दैट इज फैंटास्टिक। आप इस AC को 0.3 टन से लेके 1.8 टन की कैपेसिटी पे रन कर सकते हैं एंड दैट इज जस्ट ऑसम। आपका रूम छोटा हो या बड़ा, आप AC को कूलिंग नीड्स के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। दैट्स अ फैंटास्टिक थिंग। लेकिन देयर इज वन कॉन। इस AC की जो एक्चुअल कूलिंग कैपेसिटी है that is 1.42 ton only. If that is not a problem for you तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप इसे ज़रूर कंसिडर करिए। एंड ये AC वाकई बहुत शानदार AC है।
एक सीलिंग फैन कितनी छोटी सी चीज़ है, उसमें क्या टेक्निकल हो सकता है, और एक इन्वर्टर उसमें ऐसा क्या हो सकता है जो आपको एक Video देखने की ज़रूरत पड़े। अगर आपका भी यही मानना है तो यहाँ पे लिंक्स आएंगे, उनको क्लिक करिए और सीलिंग फैन और इन्वर्टर का Video देखिए, आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। और कैसा लगा आपको ये Video ये ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, और मैं आपको मिलता हूँ अपने नेक्स्ट Video में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.